Welcome friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है कृष्णाज़ ऑल इन वन। तो दोस्तों, आज मैं किसी फ्लावर प्लांट पे बात नहीं कर रही हूँ। आज का हमारा टॉपिक है ये जो आपको दिख रहा है, हमारा anjeer का पेड़, इंग्लिश में जिसे हम fig plant कहते हैं, तो वही है ये। और इसे घर में लगाना बहुत ही इजी है और मेंटेनेंस भी इसका बिल्कुल भी कुछ भी ज़्यादा नहीं है। तो इसी के ऊपर आज हम बात करते हैं। ये मेरे घर में लगा हुआ है, करीब साल भर हो गए हैं इसे, और दो तीन बार मैंने इसके जो फ्रूट हैं वो हार्वेस्ट कर लिए दोस्तों। और बिलीव मी, इतना अच्छा इसका टेस्ट है कि बिल्कुल बता ही नहीं सकते आपको, बहुत ही यूनिक टेस्ट है, एकदम फ्रेश फ्रूट का। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी पॉट की। तो इसकी जो पॉट पॉट साइज़ है वो आप सोलह इंच, अठारह इंच या उससे भी बड़ा हो तो चलेगा, लेकिन आप कम से कम सोलह इंच का तो रखिए। मेरा जो ये प्लांट सॉरी पॉट है वो एटीन इंच का है। और अगर आप इसको ऐसा गमले में नहीं है आपके पास तो आप इसको टब में, जो अपना टब आता है उसमें भी लगा सकते हैं, आराम से लग जाएगा उसमें। या फिर अपने जो पेंट की जो बाल्टियाँ आती हैं, बकेट्स, उसमें भी लगा सकते हैं। वो काफ़ी मजबूत होती हैं और बड़ी साइज़ की भी होती हैं। तो बस ये हो गई इसके पॉट की बात। जब मैं इसको लाई थी ना दोस्तों, तो ये एक लकड़ी के सहारे से इसे बांधा हुआ था। तो अब ये साल भर में काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गया है, तो मैंने वो लकड़ी हटा दी है इसकी। अब बात करते हैं इसकी सॉइल की। तो देखिए, मेरे जो fig plant है इसका जो सॉइल है वो मॉइस्ट रहता है। दिन में दो बार मैं इसे पानी देती हूँ, क्योंकि फुल सनलाइट में रखा हुआ है। मॉर्निंग से लेके और रात जब तक सूरज ढलता है, जब तक इस पे धूप आती है, तो ये जल्दी ड्राई हो जाता है क्योंकि गमले में है। तो मैं दो बार इसमें पानी देती हूँ। और इसकी जो सॉइल है वो मैंने तैयार करी है आधी आधी, फिफ्टी फिफ्टी। जैसे फिफ्टी परसेंट मेरी सॉइल है और जो फिफ्टी परसेंट मैंने इसमें पुराने से पुराना, एकदम ढाई तीन साल पुराना काऊ डंक मैंने इसमें डाला है दोस्तों। तो मैं यही कहूँगी, आपके पास पुराने से पुराना हो तो डालिए, अगर आपके पास पुराने से पुराना नहीं है तो आप कंपोस्ट डाल दीजिए। तो ऐसे आप अपनी सॉइल तैयार कीजिए। और जब इसमें फ्रूटिंग लगना स्टार्ट हो जाती है तो आप इसमें गुड़ाई करके और फिर कंपोस्ट डाल दिया करें हर महीने में कम से कम एक बार। और इस प्लांट की खासियत है दोस्तों कि इसे कोई भी जानवर नहीं खाता है, एनिमल नहीं खाता है, तो आप इसे बिल्कुल बेशक अपने घर के बाहर भी इसे आप लगा सकते हैं इजीली। और बात करें इसके फ्रूट की, तो इसका जो फ्रूट है ना दोस्तों, ये जब पक जाता है तो ये कलर में रेड हो जाता है। और तो यही पहचान है इसकी, इसका जो मुँह है वो थोड़ा सा खुल जाता है और कलर देखिए आप, दोनों में आपको अपने आप पता चल जाएगा कि हमें कैसे पता चले कि पक गया है, वो कलर चेंज हो जाता है, ये जो है वो दो तीन दिन में पक जाएगा। और इसके जो फ्रूट हैं दोस्तों, ये साल में दो बार हमें फ्रूट देता है ये प्लांट। और इसके जो फ्रूट हैं आप इसे फ्रेश भी खा सकते हैं और सूखा भी सकते हैं। तो इस बार मैं सोच रही हूँ कि मैं सुखा के ही देखती हूँ, फ्रेश तो हमने कई बार खा लिए हैं। फुल सनलाइट इसे चाहिए, प्रॉपर वाटरिंग इसे चाहिए। और इसकी जो प्रोपोगेशन की बात करें दोस्तों तो वो ये है कि आप इसे जो बीज होते हैं इसके सीड्स, उससे भी ग्रो कर सकते हैं। मार्केट में जो पके हुए हमें मिल जाते हैं anjeer, उसके बीज से ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए मैं किसी नेक्स्ट वीडियो में आपको करके दिखाऊंगी। और सबसे बढ़िया मेथड यही है कि आप इसे रेडीमेड प्लांट लेकर आइए नर्सरी से, जैसे मैं लेकर आई थी। तो ढाई सौ तीन सौ रुपये का था दोस्तों ये। और कटिंग से भी इसे ग्रो कर सकते हैं, लेकिन मेरे प्लांट में कटिंग से ग्रो करने का ऐसा कुछ है नहीं। एयर लेयरिंग भी आप इसमें कर सकते हैं दोस्तों। तो बस आप नर्सरी से एक बार प्लांट ले आइए और कोई स्पेशल केयर इसकी बिल्कुल भी नहीं है। पेस्टिसाइड तो वैसे इस पर लगता है नहीं, लेकिन अगर लग भी जाता है तो आप बिल्कुल नीम ऑयल स्प्रे कीजिए इस पर। कोई भी रासायनिक कुछ भी इस पे यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि फ्रूट प्लांट है और हमारे परिवार वाले इसे खाते हैं तो हमें केमिकल से बचना है, इसलिए हमेशा ऑर्गेनिक चीज़ें ही यूज़ करें। और बस यही इसकी केयर टिप्स थी कि फुल सनलाइट दीजिए, प्रॉपर वाटरिंग दीजिए दोनों टाइम, और पोरस सॉइल रखिए दोस्तों। तो ये देखिए मैंने तोड़ लिया है और अब मैं इसे जो है सुखाने वाली हूँ। अगर मैं इसे सुखाना नहीं होता तो मैं आपको इसे कट करके दिखा देती। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए।